मनमोहक सुंदर सघन वन उपवन हमारे मन को आकर्षित करते हैं। वनांचल की स्निग्ध शीतल मंद सुगंधित वायु हृदय की गहराइयों में समाकर मन को भाव विभोर कर देती है, मन को आह्लादित कर देती है। चिड़ियों का, पंछियों का सुमधुर कर्णप्रिय कलरव, जंगल के जीव जंतुओं का रहस्यमयी संसार, विविध रंगी वनस्पतियाँ जो करोड़ों जीवों के जीवन का आधार है, जंगल के मध्य से बहती कल-कल करती नदियाँ, झरने जीवों के कंठ को तृप्त करते हैं। पर्यावरणीय चुनौतियाँ निरंतर बढ़ती जा रही हैं। वैश्विक स्तर पर सिमटते वन क्षेत्र और वन्य जीवों का रहवासी क्षेत्रों में आने से मानव और जंगली जानवरों के बीच द्वंद्व भी बढ़ रहा है। वैश्विक तापमान में निरंतर वृद्धि हो रही है, जिसे केवल सघन वृक्षारोपण और वनों की रक्षा से ही रोका जा सकता है। वन और वन्य जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए सरकार द्वारा किए जाने वाले प्रयासों के संबंध में छत्तीसगढ़ राज्य नीति आयोग के सदस्य श्री के.सुब्रमण्यम ने बताया।
आरक्षित वन वो है जिसे भारतीय वन अधिनियम 1927 की धारा 20 में अधिसूचित किया गया है और जो घने जंगल हैं, आबादी क्षेत्र से काफी सुदूर क्षेत्र में बसे हुए हैं, उन्हें हम आरक्षित वन कहते हैं। जो गाँव के आसपास के जो जंगल हैं, जिनके ऊपर जैविक दबाव काफी ज्यादा है, उनको हम भारतीय वन अधिनियम 1927 की धारा 29 में हम उन्हें संरक्षित वन अधिसूचित करते हैं। कुछ क्षेत्रों को जहाँ वन्य प्राणी की बहुलता है, उसे धारा 18 में अभ्यारण्य की घोषणा शासन करती है। तो अभ्यारण्य क्षेत्र होते हैं, यहाँ पर आग लगाने पर प्रतिबंध होता है, हथियारों के साथ प्रवेश पर प्रतिबंध होता है, जिससे कि वन्य प्राणियों की सुरक्षा सुनिश्चित हो। वन्य प्राणी अधिनियम 1972 में ही कुछ क्षेत्रों को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में, जिसे अंग्रेजी में नेशनल पार्क कहते हैं, उसकी घोषणा भी राज्य शासन करती है। ये खास तौर से वन्य पशुओं के प्राकृतिक आवास होते हैं, जिसको अंग्रेजी में हैबिटाट कहते हैं, और ये हैबिटाट को कैसे संरक्षित रखा जाए जिससे कि वन्य प्राणी जो है उनकी बढ़ोतरी हो, उनकी सुरक्षा सुनिश्चित हो, उनका प्रजनन हो, और वो एक जो खाद्य श्रृंखला के आवश्यक अंग हैं और हमारे पारिस्थितिकी तंत्र को बनाते हैं, वो बाहरी प्रभावों से पूरी तरह सुरक्षित रहे। इसके अलावा एक बहुत बड़े हिस्सा जो जंगल का होता है, जो लगातार होता है और जिसके लिए राज्य की सीमा कोई मायने नहीं रखती, उसे हम बायोस्फीयर रिजर्व भी कहते हैं। तो बायोस्फीयर रिजर्व एक और तरीका है जिससे कि हम वन्य प्राणियों के संरक्षण की दिशा में काम करते हैं। इन समूचे एरिया को हम संरक्षित क्षेत्र या प्रोटेक्टेड एरिया कहते हैं। इसी के अंतर्गत हम जहां पर बाघ की उपलब्धता है और बाघ का संरक्षण जरूरी है, वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम की धारा 38 में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण का हम गठन करते हैं। बाघ और अन्य जो संकटग्रस्त प्रजातियां हैं, यानी जो एंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, इनके अपराधों पर नियंत्रण के लिए क्राइम कंट्रोल ब्यूरो का भी गठन करने का प्रावधान अधिनियम में है, जिसके अंतर्गत अवैध शिकार वन्य प्राणियों का या वन्य प्राणियों को फंसा के बाहर ले जाना, इन सबको रोकने की कोशिश की गई है। और राष्ट्रीय उद्यान ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां आबादी लगभग न के बराबर। ये अलग बात है कि कुछ गांव आज भी राष्ट्रीय उद्यानों के अंदर बसे हुए हैं और ऐसे गांवों को दूसरे जगह पे बसाने की कोशिश हो रही है ताकि मानव वन्य प्राणी का द्वंद कम से कम हो, निर्बाध गति से उनका प्रजनन हो, वो सुरक्षित रहे, उनकी आबादी बढ़े और जो एक पूरी खाद्य श्रृंखला है वो वहां पर मजबूती के साथ बनी रहे।
वर्षा वन वे जंगल हैं जिनमें प्रचुर मात्रा में वर्षा होती है। भारत में वर्षा वन के क्षेत्र पश्चिमी घाट, असम के ऊपरी हिस्से, तमिलनाडु तट और अंडमान निकोबार द्वीप समूहों में है। असम राज्य में दिहिंग पटकई राष्ट्रीय उद्यान भी वर्षा वन है। असम राज्य के प्रख्यात पर्यावरणविद सौम्यदीप दत्ता जी से इस वर्षा वन दिहिंग पटकई राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव के संबंध में हमने बहुत सी जानकारियां प्राप्त की। जैव विविधता जीवन का आधार है। इस संबंध में सौम्यदीप जी ने कहा,
लास्ट 40 इयर्स में एक शब्द सबसे ज्यादा इस्तेमाल हुआ, उसको असमीज में या हिंदी में, बंगला में जैव वैचित्र्य बोलते हैं, इंग्लिश में बायोडाइवर्सिटी। ये बायोडाइवर्सिटी क्या है वो समझना बहुत बहुत जरूरी है। छोटा छोटा चीज का क्लैरिटी नहीं रहते। जैसे बर्ड्स है ना, पक्षी, बर्ड्स किसको बोलते हैं आप बताइए, कोई बर्ड्स किसको बोलते हैं? जो उड़ते हैं, तो तितली भी उड़ते हैं, बैट भी उड़ते हैं। ऐसे नहीं हम लोग नहीं जानते, हम लोग जानते हैं, लेकिन अगर हम पूछते हैं बर्ड्स किसको बोलते हैं, क्या बोलेंगे आप लोग? उड़ते हैं, ठीक है, उड़ते तो काफी और चीज भी उड़ते हैं, है ना, इंसेक्ट भी उड़ते हैं, बटरफ्लाई भी उड़ते हैं, हाँ, रेप्टाइल्स भी तो अंडा देते हैं। हम लोग समझते हैं बर्ड्स क्या है, वी नो, लेकिन उसको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं ना हम लोग ठीक ठाक। नहीं, इट्स ए वेरी सिंपल, जिसको फेदर है, सिंपल, जिसको फेदर है वही बर्ड्स है। वो उड़ भी सकते हैं, नहीं भी उड़ सकते हैं, वो आकाश में भी रह सकते हैं, मरुभूमि में भी रह सकते हैं। वाइल्ड लाइफ किसको बोलते हैं, क्या सोचते हैं आप लोग? आ, सब तो क्लोजेस्ट टू नेचर, यू भी closest nature, I am also closest nature. Nature छोड़ के तो कुछ हो ही नहीं सकता, विच इज नॉट डोमेस्टिकेटेड।
जो डोमेस्टिकेटेड नहीं है, जो गृहपालित नहीं है, वही वाइल्ड लाइफ है। वो सिटी में भी रह सकते हैं, आपका घर में भी रह सकता है, स्कूल में भी रह सकता है, हर जगह में रह सकता है। आपका जो बटरफ्लाई जो है वो तो घर में रहता है, आपका आसपास आपका गार्डन में रहता है। लिजर्ड जो है वो तो घर में रहता है, वो भी वाइल्ड लाइफ है। वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में नहीं है, अलग बात है, बट वाइल्ड लाइफ तो है। सब घर में जो पक्षी जो है वो तो वाइल्ड लाइफ है। बायोडाइवर्सिटी वर्ड ये तो सिंपल है, बायो का मतलब जीव, लाइफ, डाइवर्सिटी मतलब विधि विधि। तीन भाग है, एक है स्पीसीज डाइवर्सिटी। स्पीसीज डाइवर्सिटी का मतलब क्या है, कोई एक टाइगर है, कोई एक लेपर्ड है, कोई एक पैराकिट्स है, कोई हॉर्नबिल है, कोई आम का पेड़ है, कोई बेर का पेड़ है। ये जो तरह तरह का जो स्पीसीज जो है ना, उसको वो बायोडाइवर्सिटी का एक पार्ट है, वो स्पीसीज डाइवर्सिटी उसको बोलते हैं। सेकंड जो पार्ट है वो हो हैबिटेट डाइवर्सिटी। जैसे हम लोग एक टाइप का घर में रहते हैं, राजस्थान में मोटा मोटा वाल का घर में रहते हैं, एक्सकीमो इग्लू में रहता है। ये जो हैबिटेट का डाइवर्सिटी है ना, उसको हैबिटेट डाइवर्सिटी बोलते हैं, वो भी बायोडाइवर्सिटी का एक पार्ट है। जैसे एक जंगल में टाइगर है, टाइगर का एक पर्टिकुलर निशेष होता है। एक ही जंगल में भालू रहता है, भालू का एक अलग निशेष होता है। हम लोग एक जंगल देख रहे हैं, लेकिन हर प्रजाति का निशेष अलग अलग है। वेटलैंड भी एक है, न, नदी में भी उसमें एक एक जो फिश है उसका अलग अलग हैबिटेट रहता है। मतलब स्पीसीज वाइज हैबिटेट अलग अलग हो। ये जंगल में पैराकिट्स रहता है, उसके लिए एक हैबिटेट्स है। ये जंगल में फिर हॉर्नबिल है, उसके लिए अलग हैबिटेट्स है। हम लोग एक ही जंगल देख रहे हैं, लेकिन हर प्रजाति के लिए उसका हैबिटेट अलग अलग है। इसको हैबिटेट डाइवर्सिटी बोलता है। अभी थर्ड जो चीज है वो जेनेटिक डाइवर्सिटी। एक ही स्पीसीज में जो डाइवर्सिटी है उसको जेनेटिक डाइवर्सिटी बोलते हैं। हम लोग यहाँ में एक स्पीसीज है आदमी, होमोसेपियंस सेपियंस। हमारा मेंटल गेटअप अलग है, कोई मतलब चंचल है, कोई धीरे धीरे से बात करता है, है कि नहीं? टेम्परमेंट अलग अलग है। एक वन स्पीसीज है हम लोग, लेकिन हम लोग एक एक आदमी एक एक आदमी अलग अलग है। इसको जेनेटिक डाइवर्सिटी बोलते हैं। ये चीज वाइल्ड लाइफ में भी है। जैसे आप one group of herd of elephant देखते हैं, हर एलिफेंट अलग अलग है, उसका टेम्परमेंट अलग है, उसका कैपेसिटी अलग है, उनका कैपेबिलिटी अलग है। एक ही स्पीसीज का आप हजारों फिश देखते हैं, हर स्पीसीज अलग अलग है। इसको जेनेटिक डाइवर्सिटी बोलते हैं।
असम में माजुली द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा अलग किया गया है। माजुली तीन सौ बावन वर्ग किलोमीटर के कुल क्षेत्रफल के साथ दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। इस माजुली द्वीप पर जादव मोलाई पायेंग पिछले 30 वर्षों में 1360 एकड़ में पेड़ लगाकर उनकी देखभाल कर रहे हैं। 300 एकड़ में तो बांस के पौधे हैं। जादव पायेंग के लगाए जंगल में, जिसे मोलाई जंगल कहा जाता है, बंगाल टाइगर, भारतीय गैंडे, 100 से अधिक हिरण, बंदरों और कई प्रकार के पक्षियों का घर भी है। हर साल 100 हाथियों का झुंड भी आता है। जादव पायेंग जी को फॉरेस्ट मैन ऑफ़ इंडिया भी कहा जाता है। सन 2015 में भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया। आइए सुनते हैं पायेंग जी से जीव जंतुओं, पेड़ पौधों से प्रेम की उनकी कहानी।
मेरा उम्र एट नाइन ईयर्स है। मैं तो जोरहाट जज कोर्ट का पेशकार अनिल बरठाकुर के घर में जाके वही क्लास थ्री तक पढ़ा है। नब्बे नंग बालिगांव प्राथमिक विद्यालय। जो पढ़ा एक साइंटिस्ट है, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट, लेकिन वो बचपन से सिखाया, पेड़ पौधा लगाने से भी नहीं होगा, पेड़ पौधा लगा के प्रतिपालन करके बड़ा करने पड़ेगा, पेड़ का गुणागुण, पेड़ का नाम जाने पड़ेगा, ऐसे हम लोग को सिखाया। वो बोटानिकल क्या है, लेकिन वो गांव में क्या है, मेरा हाथ से सुपारी तक पाना खाया था, वो जल्दी होता है, दूसरा हाथ में नहीं होता है। तो एक दिन वो साइंटिस्ट ने बोला, स्कूल जाने पैदल जाके वो बोला तो इधर है इधर है, तुम्हारे हाथ देखिए। वही दिन भी बुलाया तो यही काम करो, एक दिन विश्व के प्रेरणादायक होगा। ये करने से कुत्ता ने बो बो करेगा, एलिफेंट ने घूर के नहीं देखेगा, आपका काम आप कर जाओ। मैं को पेड़ ने कपड़ा पहनने सिखाया, पंछी ने आकाश में उड़ने सिखाया। ऑल ओवर वर्ल्ड जितने भी देश है एजुकेशन सिस्टम में धरती माँ को प्यार करने वाला कोई एजुकेशन सिस्टम में नहीं है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी जब तक साहित्य को विकास सुर के ऊपर में गया था, वही दिन से प्रकृति को ध्वंस करा है। कोई दिन उसको प्रकृति सृष्टि करने वाला कोई नहीं है ऑल ओवर वर्ल्ड। इसके बारे में क्लाइमेट चेंज हुआ था, कोविड नाइन्टीन आया था, पिताजी डाइट ने सुनने वाला नहीं, माताजी डाइट ने सुनने वाला, कहाँ गया था साइंटिस्ट और डॉक्टर इंजीनियर कहाँ गया था? हम लोग सब विश्ववासी ने सर्टिफिकेट लेने के लिए पढ़ा है, धरती माँ के लिए नहीं पढ़ा है। आगे इंडिया का एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है, गुरुकुल का है। आगे का एजुकेशन सिस्टम पिता धर्म पिता स्वर्ग पिता ही परम तप। आजकल एजुकेशन सिस्टम आ गया, ब्रिटिश जब आ गया, गलती हो गया इंडिया का। वो आएगा तका धर्म तका स्वर्ग तका ही परम तप। तो जितने भी देखा विश्व में देखा, फ्रांस में दो तीन बार गया, इकोनॉमिकल फॉर्म क्लाइमेट चेंज, तब 195 देशों के वो भाषण देने के लिए इनवाइट कराया ऑल ओवर वर्ल्ड। तो 12 मिनट भाषण देने के बुलाया। मैं तब पूछाया, आप लोग इकोनॉमी के ऊपर इतनी जरूरत है, एक मिनट उत्साह बंद करो, ऑक्सीजन कितनी जरूरत है, कौन देता है ऑक्सीजन? 195 देशों 20,000 पीपल अपन जिंदगी के लिए घास एक एक पौधा लगाओ, ऑल ओवर वर्ल्ड 780 करोड़ पीपल एक एक पौधा लगाओ, तब धरती माँ को बचा सके, नहीं तो नहीं बचेगा। धरती माँ का बुखार हो जाएगा, हम लोग धरती नहीं कि हम लोग सब खत्म हो जाएगा। आप लोग का जितने भी धर्म का लोग है, बड़ा बड़ा गिरजा, बड़ा बड़ा मस्जिद, बड़ा बड़ा मंदिर बनाया, भगवान को कौन देखा है? उसका जवाब देने वाला कोई नहीं है। ऑल ओवर भगवान देखने वाला कोई नहीं है, तब कौन है? कोई तो है, कोनो तो है। तब भगवान हम लोग जो दिखाया, जन्म सत्य से पिता माता ही भगवान है। पिता माता जब छोड़ के गया था हम लोग का, किसके साथ छोड़ के गया था? प्रकृति के साथ छोड़ के। प्रकृति नहीं भगवान है, प्रकृति के बारे तो भगवान नहीं है। ये पेड़ सब काट के देने से एलिफेंट नहीं आएगा। एक दिन सब मिलजुल के सब दाव वो लेके लकड़ी करने आया था, मेरे साथ आया था। तब मैं बुलाया कि मैं को पहले काटो, उसके बाद पेड़ काटो। मेरा पेड़ तो आप लोग का मकान उकान तोड़ के नहीं गया था, इसके बारे में चला गया। उसके बाद पत्रकार आके ये आर्टिकल निकाल के, उसको आर्टिकल निकलने के बाद तब के दूरदर्शन आ गया, टाइम्स ऑफ इंडिया आर्टिकल लिखने के बाद धरित्री दिवस ने जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी एनवायरमेंटल साइंटिस्ट वो लोग तीन दिन तीन रात हर पेड़ का ऊपर, हर पंछी का ऊपर अध्ययन करके पहले बार इंडिया में रात चार तीन बजे वो forest man of India title दिया था जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। इंडिया को ग्रीन इंडिया करने के लिए मेरा काम है।
पर्यावरणविद सौम्यदीप जी ने बताया आखिर क्यों आवश्यक है जैव विविधता।
सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी है जंगल में, बस simple. If you want to save biodiversity, जंगल बचाना बहुत जरूरी है। कोई जंगल नहीं बना सकते, you cannot create a forest. आप एक वुडलैंड बना सकते हैं, प्लांट लगाना चाहिए, लेकिन यू कैनॉट फॉरेस्ट आप नहीं बना सकते। आप एक, एक बागान बना सकते हैं, लकड़ी का बागान बना सकते हैं, आप एक वुडलैंड बना सकते हैं, लेकिन वो जो natural forest you cannot create, क्योंकि वहां में बायोडाइवर्सिटी नहीं है। ये मोनोकल्चर होगा, नहीं तो टी गार्डन तो पूरा जंगल है, पूरा प्लांट लगाया, उसको इतना रिकॉग्नाइजेशन क्यों नहीं मिलता है? इसलिए उसका वैल्यू है नहीं कि उसमें बायोडाइवर्सिटी है नहीं। सो अगर बायोडाइवर्सिटी बचाना है तो जंगल बचाना बहुत जरूरी है। एक single species, one single species पूरा हमारा असम का इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट कर दिया बहुत। कौन सा है वो स्पीसीज? एक वाइल्ड स्पीसीज राइनो, और या, या टी, टी राइटली सेड, राइनो ठीक है फाइन, बट टी चाय, चाय बेसिकली रेन फॉरेस्ट ट्री था। पहले वो सिंगफो आदि ये लोग आके खुंदा उंदा करके खाते थे, ब्रिटिश आया आके उसको कमर्शियलाइज किया, तो फिर ऑल ओवर वर्ल्ड हम लोग चाय बेच रहा है, चाय से हम लोग को पैसा मिल रहा है। चाय जैसे हजारों इडेबल प्लांट्स अभी भी हमारा जंगल में है, जिसको हम लोग ट्राइबल बोलते हैं, हमारा जो इंडिजिनस पीपल अभी भी वो खा रहा है, तो उसको मालूम नहीं है वो खाने से क्या फायदा हो रहा है। ऐसा हो सकता है वो खाने का कारण उसको कैंसर नहीं हो रहा है, वो खाने का कारण उसको ये सब डिजीज नहीं हो रहा है, उसको एनालिसिस हुआ नहीं। देश तो 100 साल भी नहीं हुआ स्वाधीन, हम लोग तो पराधीन था पूरा। अभी हम लोग जितना आगे बढ़ा है, हमारा बच्चा और आगे जाएगा, हमारा नाती बच्चा का बच्चा और आगे जाएगा, साइंटिस्ट उनसे बनेगा, सब एनालिसिस होगा, लेकिन जंगल रहना बहुत जरूरी है। ये करते करते 2-3 जनरेशन में अगर जंगल ही खत्म हो जाएगा तो होगा कैसे? ये जंगल में जो एडिबल प्लांट्स है, जो मेडिसिनल प्लांट्स है, वो ऑल ओवर वर्ल्ड हम लोग मार्केट कर सकते हैं, लेकिन जंगल रहना बहुत जरूरी है। और जंगल में ही उसको प्रोपागेशन होगा, मेडिसिनल प्लांट्स का जंगल में ही वाइल्ड लाइफ, वाइल्ड प्लांट जंगल में ही प्रोपागेशन होगा। जैसे राउल्फिया सर्पेंटिना आप जंगल से लाके टॉप में लगा सकते, टॉप में देखेगा, अच्छा देखेगा, जिंदा रहेगा, लेकिन 10 साल में एक ही 2-3 ही रहेगा, ऐसे ही रहेगा।
जंगल में एक प्लांट से 10 बीघा बढ़ जाएगा, उसके इतना प्रोपागेशन हो जाएगा। नहीं तो जो जितना मेडिकल कंपनी है सब तो खेती करते थे वाइल्ड प्लांट का, क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उसका सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, एक प्लांट का ऊपर और एक प्लांट डिपेंडेंट है। और सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्या है अभी भी हम लोग को पता नहीं, उसको स्टडी करना पड़ेगा। जंगल में इतना ग्रोथ होता है लेकिन डोमेस्टिक में ग्रोथ नहीं होता है, क्यों? सो जंगल बचाना बहुत बहुत जरूरी है।
जादव पायेंग जी कहते हैं, मुझे प्रकृति में, जंगल में अच्छा लगता है। हमें अपनी नई पीढ़ी को वृक्षारोपण का महत्व बताना चाहिए। जन्मदिन या विशेष अवसर पर गिफ्ट में पौधा देना चाहिए।
आप लोग फूल मत गिफ्ट दीजिए, फूल जब तोड़ देगा तो ऑक्सीजन कम हो जाता है। कलकत्ता में भी बोल दिया था आप लोग को इतनी पूजा किससे, पूजा तो करने से भगवान को नहीं देखा, उसको धरती को सुंदर बनाओ, मैं को सुंदर बनाना जरूरत ना, गिफ्ट देने से वो देने के बाद एक फूल का पौधा दे दो, पेड़ का पौधा दे दो। इसके बारे में आगे क्या है, बच्चों लोग का जन्म का दिन पर क्या करा, केक कटा है, अभी केक मत काटो, एक पौधा लगाओ अपन जितने भी वो लोग का दोस्त बंधु को इन्वाइट कर एक पौधा दो, तब जल्दी जल्दी इंडिया ग्रीन हो, हो जाएगा। तो वो लोग भी माँ धरती को प्यार करना वो लोग सीखेगा। हम लोग का उम्र खत्म हो गया।
आमा के रुखुआ बन जाबे रे।
गोंदा के फुलवा बन जाबे रे।
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर मां के सम्मान में पेड़ लगाने की देशवासियों से अपील की। इससे मां के सम्मान के साथ ही धरती मां का सम्मान भी बढ़ेगा। तो आइए हम भी लगाएँ एक पेड़ मां के नाम।
भागीरथी गंगा माँ, भागीरथी गंगा माँ, नहाले संगी मोर, ओरी ओरी बिरवा लगा ले संगी मोर, ओरी ओरी रुखवा लगा ले संगी मोर।
हमारे देश में वन संरक्षण की पद्धति पूर्णतः भारतीय है। ये हमारी प्राचीन परंपरा का हिस्सा रही है। सामाजिक वानिकी का वर्णन प्राचीन ग्रंथों में मिलता है। इस बारे में सौम्यदीप जी कहते हैं,
ये जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन, ये जो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन, ये जो टर्मिनोलॉजी जो इंग्लिश में मैंने बोला है ना, आप लोग को ऐसा लग सकता है ये सब चीज़ हम लोग बाहर से सीखा, यूरोप से सीखा, यूनाइटेड स्टेट से सीखा।
ऐसा कभी किसी को ऐसा लगता है? लेकिन नहीं, ये पूरा पूरी भारतीय है। ये यूरोपियन साइंटिस्ट प्लांट जो एक लाइफ है वही नहीं जानते थे। आचार्य जगदीश चंद्र बोस जब उसको एक्सप्लेन किया, जगदीश चंद्र बोस नहीं बोला ये मैंने डिस्कवर किया, उन्होंने बोला अरे हमारा फोर फादर्स तो ये जानते थे प्लांट का लाइफ है, वो प्लांट का पूजा करते थे, प्लांट का आपस में शादी देते थे, तरह तरह का रिचुअल्स करते थे, पहले से ही जानते थे हमारा पूर्वज। आज से ढाई हजार साल से भी पहले चंद्रगुप्त मौर्य ने रास्ता का दोनों तरफ प्लांट लगाया था। अभी वो सोशल फॉरेस्ट बोल के हम लोग ये सब कर रहा है। आप लोग शकुंतला अगर पढ़ा है कोई, कण्व मुनि का आश्रम से राजा दुष्मंत जा रहा है, सब मुनिवर बोल रहा है, ऋषि बोल रहा है, राजा तुम रोको, तुम रथ से नीचे नामो। बोला क्यों? क्योंकि नहीं, ये जंगल में आप रथ में चढ़ के बर्मो पहन के तीर धनुक लेके नहीं घुस सकते, क्योंकि ये तपोवन है। वही Tapovan concept all over world accept किया, जिसको हम सेंचुरीज एंड नेशनल पार्क बोलते हैं, वो हमारा तभी था। आप लोग का दिमाग में ये भी आ सकते हैं तो हमारा अगर सब कुछ है, हमारा इतना स्ट्रांग परंपरा था, सब कुछ था, अभी ऐसा हालत क्यों हुआ हमारा? कुछ समझता नहीं, कुछ जो कुछ मारते हैं, कुछ करते हैं, इसके लिए मूवमेंट करना पड़ रहा है, आदमी को समझाना पड़ रहा है। ये हालत इसलिए हुआ, सौ साल हम लोग पूरा पराधीन था। एक जाति अगर सौ सौ साल पराधीन रहेगा ना, वो जाति का हालत ऐसे ही होगा, हमारा जैसे होगा। हम लोग स्वाधीन बन गया लेकिन स्वतंत्र हुआ नहीं। हम लोग नौकर का दृष्टिभंगी में सब कुछ देखते हैं, और वो ब्रिटिश चाकर बनाने के लिए जितना एजुकेशन देना चाहिए उतना एजुकेशन दिया, लेकिन एम्पावरमेंट का शिक्षा नहीं दिया, चेतना का शिक्षा नहीं दिया, जो उनको बच्चा के दिया वो लोग। मैंने यूरोप देखा है, मैं यूनाइटेड स्टेट्स देखा है, even Latin American country, Colombia, Bolivia, even Poland, Europe का जो कंफर्टेबली इकोनॉमिकली पुअर कंट्री है, सब कंट्री में उसका जो बच्चा जो है ना, उसको एम्पावरमेंट का शिक्षा देते हैं, उसका चेतना का शिक्षा देते हैं, सब कुछ सोचने का बात ही ग्रहण करना चाहिए, ये शिक्षा देते हैं। लेकिन ये शिक्षा भी हमारा ही था। महापुरुष गौतम बुद्ध ने ऑल ओवर वर्ल्ड बताया ये कोई चीज ऐसे तुम ग्रहण मत करो, तुम्हारा गुरुजन बोलता है उसको भी ग्रहण मत करो, तुम कोई पुराना किताब में लिखा है उसको भी ग्रहण मत करो, माता पिता क्या बोलता है उसको भी ग्रहण मत करो, इवन मैं जो बोल रहा हूँ उसका भी ग्रहण मत करो। सब कुछ सोचो, समझो, दिमाग में उसको कल्चर करो, फिर उसको ग्रहण। ये जो दिमाग में कल्चर करने का जो प्रोसेस जो है ना, ये हमारा कम होगी, लेकिन वो आर्गुमेंटेटिव जो थॉट जो है ना, उसको भी बढ़ाना बहुत जरूरी है। सब कुछ सोचना बहुत जरूरी है, क्यों है ऐसा, कैसे हुआ, क्यों हुआ। क्योंकि भारत का जो परिवर्तनकामी जो प्रोग्राम जो है ना, ये परिवर्तनकामी प्रोग्राम में आप लोग एक एक सेनापति हो, आप लोग ही सोल्जर बनाना पड़ेगा। आप लोग सोल्जर बनाएँगे तब हम लोग आगे बढ़ पाएँगे, नहीं तो और कितना साल हम लोग ऐसे बीत जाएगा, हम लोगों को एक्सप्लॉइट करके ही बीत जाएगा, कोई ना कोई एक्सप्लॉइट करेगा हम लोगों को। ये जो एक्सप्लॉयटेशन क्या है ये सोचना बहुत जरूरी है। मॉनेटरी एक्सप्लॉयटेशन एक्सप्लॉयटेशन नहीं है, हमारा सोच का एक्सप्लॉयटेशन, हमारा अपना पहचान का एक्सप्लॉयटेशन, हमारा चीज को हम ही नहीं जानते हैं। ये जो जंगल जो काटा है, बाहर का आदमी थोड़ी काटा है, सब यहाँ का आदमी काटा है, सब जयपुर उखापुर यहाँ का आदमी का, सब उन्होंने ही डिस्ट्रॉय किया। फिर जब उनको मोटिवेट किया, सोचा, समझा, तब उन्होंने ही प्रोटेक्टर आके खड़ा हो गया।
छोटे-छोटे प्रयासों से वनावरण को तो बढ़ाया जा सकता है, पर क्या हम जंगल बना सकते हैं? इस बारे में सौम्यदीप जी कहते हैं,
नेचुरल फॉरेस्ट जो है ना, अभी साइलेंट वैली जैसा है। अगर साइलेंट वैली अगर डिस्ट्रॉय हो जाएगा, किसी को हिम्मत नहीं उसको रिप्लेस करने का, कोई पैसा देके भी नहीं होगा। वही बात है, प्लांट तो आप लगा सकते हैं, जैसे टी गार्डन लगाया, हजारों प्लांट लगाया, लेकिन उसमें बायोडाइवर्सिटी नहीं होगा ना। कोई एक जंगल अगर कट जाएगा, उसमें क्या-क्या पता ही नहीं हम लोगों का, उसका माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या है, उसका प्लांट स्पीसीज क्या है, उसका इंसेक्ट क्या है, मैमल्स क्या है, उसका रेप्टाइल्स क्या है, स्नेल क्या है, उसमें तितली क्या है, उसका कोई काम ही नहीं हुआ, है ही नहीं हमारा। पहले क्या था पता ही नहीं, पता होने से पहले ही वो खत्म होते जा रहा है। मेरे ख्याल से हम लोग का कहना है पहले जंगल तो बचाओ। कि हम लोग क्या किया, एक विलेज में कोई छोटा फॉरेस्ट है उसको विलेज सेंचुरी डिक्लेयर कर सकते हैं, और वेटलैंड है विलेज वेटलैंड सेंचुरी डिक्लेयर कर सकते हैं। विलेज उससे कॉमर्शियली नहीं, नॉन कॉमर्शियली कुछ ले सकते हैं, लेकिन वो विलेज सेंचुरी, वो एक एकदम नया कॉन्सेप्ट आसाम में स्टार्ट हुआ, दो चार पांच हुआ, अभी सोलह विलेज सेंचुरी एक हुआ, खुमटाई उसमें एक हुआ, छोटा छोटा गाँव वाला भी कर रहा है, इसमें कंजर्वेशन एजुकेशन भी हो रहा है, उसमें बायोडाइवर्सिटी भी प्रिजर्व हो रहा है, टूरिज्म भी हो रहा है, गाँव वाला का जो सपोर्ट मिलता है फॉरेस्ट से वो भी मिल रहा है।
हमारी भारतीय संस्कृति का हिस्सा ही जैव विविधता रही है। इस बारे में सौम्यदीप जी कहते हैं,
भारत हम सब हमारा, कश्मीर से कन्याकुमारी तक हमारा, ऐसा नहीं है सिर्फ असम हमारा, असम भी हमारा, केरला भी हमारा, नागालैंड भी हमारा, सब हमारा, उत्तर प्रदेश भी हमारा, बिहार भी हमारा, सब हमारा। ये देश एक देश है और ये देश का सबसे महत्वपूर्ण चीज है हमारा बायोडाइवर्सिटी। दुनिया में हम लोग की एक ग्रुप है जो बायोडाइवर्सिटी को पूजा करते हैं। दुर्गा का साथ हम सिंह को पूजा करते हैं, हम लोग टाइगर को पूजा करते हैं, हम लोग बर्ड स्पीसीज को पूजा करते हैं, वाटर बर्ड्स का सिंबल के लिए पूजा करते हैं, हम लोग पीकॉक को पूजा करते हैं, ग्राउंड बर्ड्स को पूजा करते हैं, हम लोग नॉक्टर्नल बर्ड्स आउल को पूजा करते हैं, हर को पूजा करते हैं हम। उसका मतलब कंजर्वेशन हम लोग का है, लेकिन चर्चा नहीं हुआ, हमसे डिस्कशन नहीं हुआ। हम लोग ना मॉडर्न में है ना ट्रेडिशनल में है, ऐसे हौच-पौच हो गया। तो अभी उसको फिर अपनी जगह में लाना बहुत जरूरी है। ये हमारा धरोहर है, ऑल ओवर वर्ल्ड हमसे सीखा है, सब कुछ हमसे सीखा है।
वर्षा वनों को पृथ्वी का आभूषण और संसार की सबसे बड़ी औषधशाला कहा जाता है। इस बारे में सौम्यदीप जी ने बताया,
ये जो रेन फॉरेस्ट जो है ना, ये एक अलग टर्मिनोलॉजी है। हम लोग को ये समझना बहुत जरूरी है क्यों इसको रेन फॉरेस्ट कहते हैं। ज्यादा से ज्यादा आदमी का कॉमन सेंस से ये आता है कि रेन ज्यादा होगा, बारिश ज्यादा होगा, इसलिए रेन फॉरेस्ट है। हाँ, बारिश होता भी है, लेकिन हमारा यहाँ बारिश क्यों होता है वो भी जानना बहुत जरूरी है। असम में इतना बारिश क्यों होता है? मौसमी वायु जब आते हैं अटलांटिक क्रॉस करके आते हैं, अटलांटिक के ऊपर से जब आते हैं वो वायु में काफी जलीय बाष्प, उसको वाटर वेपर ले लेते हैं। आते आते वो असम आ गया, आके ऐसा हिमालय यहाँ है, है ना, यहाँ है, आके यहाँ टकराया, तो टकराने से क्या होगा? ये जो आया अटलांटिक और तो बाहर मिला ना, यहाँ ही आके क्यों हुआ? टकराने से सिंपल के सोचिए आप लोग, आप लोग किताबी सोचते, टकराने से क्या ऊपर जाएगा ना ये ये पानी एक बाल्टी से आप वाल में मार देने से क्या होगा? कुछ पानी ऐसे छिलके छिलकेगा, कुछ पानी ऊपर जाएगा ना। यहाँ जब टकराएगा वायु ऊपर में जाएगा, ऊपर में ठंडा है, है ना, ठंडा में प्रेसिपिटेशन होगा तभी बारिश होगा। ठंडा होने के बाद, टकराने के बाद क्या करेगा ये? ये वायु क्या करेगा? रिवर्स करेगा? नहीं, रिवर्स नहीं करते, टकराते हैं ना, फिर उल्टा उल्टा दिक में जाएगा। इसलिए हिमालय का उल्टा दिक पूरा डेजर्ट है, क्योंकि इसमें पानी देने का उसका कुछ है ही नहीं, क्योंकि सब पानी तो इस तरफ दे गया, उसमें कोल्ड डेजर्ट है। पेड़ के नीचे खड़ा होने से ठंडा लगता है ना, क्यों? सोचना चाहिए ना, सो क्यों क्यों लगता है? पत्ता पत्ता का ऊपर में एक वैक्सी कोटिंग होता है ना, पिछल होता है, और नीचे खोटा होता है, नीचे वैक्सिंग कोटिंग नहीं होता। प्लांट क्या करता है, पत्ता क्या होता है, नीचे से जलीय बाष्पो, वो जो प्रेसिपिटेशन, वो मॉइस्चर निकल देते हैं, तो इसलिए पैर के नीचे रहने से क्या वो एयर कूलर जैसा काम करता है। हर पत्ता मतलब मॉइस्चर निकल रहा है ना, तो एयर कूलर जैसे काम हो रहा है। अब ये रेन फॉरेस्ट जो है ना, ये मल्टी स्ट्रक्चरल फॉरेस्ट है, मतलब one layer, second layer, third layer, fourth layer जैसा है। फर्स्ट लेयर में फार्न, एराम, कोचू ये सब रहता है। सेकंड लेयर में एलिफेंट एप्पल, ओटेंगा ये सब एक प्लान रहता है। थर्ड लेयर में बहरमथुरी और एक प्लान रहता है, एंड ऊपर में होलोंग और मेकाई रहता है। इसमें होता है क्या, एकदम नीचे जो पत्ता रहता है ना, एकदम ग्राउंड लेवल में जो पत्ता रहता है, वो काफी मॉइस्चर निकल के देते हैं। मॉइस्चर बतास से हल्का है, वो मॉइस्चर ऊपर में जाते हैं, जाके उसको सेकंड लेयर मिलता है। सेकंड लेयर में जो पत्ता रहता है ना, उससे भी मॉइस्चर मिलता है, तो थोड़ा भारी हुआ मॉइस्चर। थर्ड लेयर में जाके फिर मॉइस्चर मिलता है और थोड़ा भारी हुआ। देन 150 ऊपर में जाके होलोंग मेकाई में जाके और कुछ मॉइस्चर मिलता है और ठंडा होके फिर बारिश गिरता है। उसका मतलब यहाँ का जो रेन जो हो रहा है ना, ये फॉरेस्ट खुद क्रिएट कर रहा है, इसलिए इसमें एक ही ऋतु है बारिश, ऑलवेज मतलब रेन रहता है यहाँ। उसका जो मिट्टी जो है ना, ऑलवेज आप देखें मॉइस्चर पूरा भरा हुआ है। होल नाइट अगर जंगल में बैठा रहेंगे, हम लोग होल नाइट में बैठा रहते हैं, चार घंटा पांच घंटा बाद झर्र करके दो तीन मिनट बारिश हुआ, फिर स्टॉप, फिर पांच सात घंटा बाद झर्र के थोड़ा बारिश हुआ, फिर स्टॉप, ऐसे होता है। ये जो प्रोसेस ना, इसके लिए इसको रेन फॉरेस्ट बोलते हैं, क्योंकि ये खुद रेन क्रिएट करते हैं। और इसमें सबसे ज्यादा स्पीसीज डाइवर्सिटी रहता है, क्योंकि एक चार मंजिला घर जैसा है।
झिमिर झिमिर पानी मोर नगरिया के मन डोले, गिरे झिमिर झिमिर पानी मोर नगरिया के मन डोले।
जंगल के समीप हरी भरी वादियों में कौन नहीं रहना चाहेगा। दिहिंग पटकई राष्ट्रीय उद्यान के समीप रहने वाले 75 वर्षीय पर्यावरण प्रेमी बाबुल चक्रवर्ती से राष्ट्रीय प्रसारण मल्टीमीडिया अकादमी के उप महानिदेशक अभियांत्रिकी श्री रवि कुमार जोशी ने पूछा,
जंगल के इतना पास में आप रहते हैं, इतने अच्छे पर्यावरण में आप रहते हैं, जंगल और आपका जीवन का आपस में क्या संबंध है, इस पर थोड़ा बताइए।
देखिए, जन्म ही लिया जंगल में। मेरा घर यहाँ से एक किलोमीटर दूर है, उसका एक किलोमीटर पीछे ही रेन फॉरेस्ट है। लेकिन मैं जब जन्म लिया दस साल तक मैं जानता था जंगल को काटो और ले आओ। वहाँ टेंडर होता था, कुछ होता था, जंगल को काट काट के लिया जाता था। बंदूक का लाइसेंस था ताकि शिकार करके डियर है जो पहु का मांस खाने का हम लोग माहिर था, क्योंकि जंगल से ले आएगा, ये वही कंसेप्ट से बड़ा हुआ। लेकिन अभी जैसे दिया जलता है, अंधेरा दूर कर देता है, ऐसे दिया जलाने के लिए सौम्यदीप दत्त, लोहित डेका वगैरह वगैरह यहाँ आए, आके हम लोग को समझाया ऐसा जंगल को काटा नहीं जाता है, प्रिजर्व करना चाहिए ताकि नेक्स्ट जनरेशन को कुछ मिले। वो तो दिया हमारे अंदर में और एक दिया जलाया और उसी दिया से हम दिया जला रहे हैं। हम चाहते हैं कि आप भी दिया हर आदमी को यहाँ का जलाइए ताकि ये रेन फॉरेस्ट रेन फॉरेस्ट हो, आप लोग का रेन फॉरेस्ट हो। आप लोग आइए, you are highly welcome here. अभी तो मैं न्योता पाकर आया हूँ यहाँ आप लोग का, लेकिन चाहता हूँ कि हम न्योता दे आपको और आप आइए।
मनहा मोर झूमे नाचे झेंगुरा हाया भमारे, मनहा मोर झूमे नाचे झेंगुरा हाया भमारे, पुरवैया चले झगझोर, पुरवैया चले झगझोर। रझे रझा रझ रझा के पानी गिरे रे, रझे रझा रझ रझा के पानी गिरे ना, रझे रझा रझ रझा के पानी गिरे रे, रझे रझा रझ रझा के पानी गिरे ना।